हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि माता की कृपा से आप सभी भक्तजन अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप जगत जननी माँ वैष्णो देवी की यात्रा प्लान कर रहे हैं तो कैसे आप यहाँ तक पहुँचेंगे, होटल कितने में लेना चाहिए और कहाँ पर लेना चाहिए, यात्रा करने का सही तरीका क्या है, कौन सा मार्ग यात्रा के लिए सबसे अच्छा रहता है और यहाँ घोड़ा खच्चर या पालकी पिट्ठू के क्या रेट रहते हैं, साथ ही यहाँ पर खाने पीने की क्या व्यवस्था है और बात करेंगे कि आपका इस यात्रा में कुल कितना खर्चा होने वाला है। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखें ताकि आपको छोटी से लेकर बड़ी सारी जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, माता वैष्णो देवी का ये दिव्य और अलौकिक मंदिर कटरा के त्रिकूट पर्वत पर विराजमान है, जो जम्मू से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर सर्दी हो या गर्मी, पूरे साल लाखों भक्त माता रानी के दर्शन के लिए आते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि आप यहाँ तक कैसे पहुँचेंगे। दोस्तों, यहाँ तक आने के लिए सबसे अच्छा और सस्ता माध्यम है ट्रेन। कटरा में ही माता वैष्णो देवी कटरा रेलवे स्टेशन स्थित है, जहां पर काफ़ी सारे प्रमुख स्टेशनों से ट्रेन आती जाती है। और आप चाहें तो जम्मू के रेलवे स्टेशन तक भी ट्रेन बुक करा सकते हैं, क्योंकि जम्मू स्टेशन से रेल की कनेक्टिविटी ज़्यादा अच्छी है। जम्मू स्टेशन तक हर छोटे बड़े शहर से ट्रेन मिल जाती है। और दोस्तों, इस तरह आप जम्मू तक पहुंच जाएंगे। उसके बाद रेलवे स्टेशन के पास ही बना हुआ है बस स्टैंड और टैक्सी स्टैंड, जहां से आप अपनी सुविधा के अनुसार बस या टैक्सी करके 50 किलोमीटर की दूरी को तय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट दोनों तरह की बस मिल जाती है, जिनका दोनों का किराया सौ रुपये से लेके डेढ़ सौ रुपये तक रहता है। और वहीं अगर आप टैक्सी के माध्यम से जाना चाहते हैं तो इसका किराया बारह सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये तक पर पर्सन रहता है। और इस तरह आप जम्मू से कटरा तक पहुंच जाएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आप कटरा तक बाय बस जा रहे हैं तो जितनी भी बसेस हैं ना, वो आपको फव्वारा चौक या नए बस स्टैंड से पहले 500 मीटर पहले ही ड्रॉप करती है, क्योंकि यहाँ जितनी भी बस हैं वह आपको पुराने बस स्टैंड तक नहीं छोड़ती। यहाँ से आप चाहे तो ऑटो के माध्यम से या फिर पैदल ही टहलते हुए फव्वारा चौक तक पहुँच जाइए, क्योंकि यही वह जगह है जो कटरा का मेन सेंटर पॉइंट है। और अब बात करते हैं दोस्तों प्लेन की। अगर आप यह यात्रा प्लेन से करना चाह रहे हैं तो इसका नियरेस्ट एयरपोर्ट जम्मू है। आप वहां तक के लिए अपनी फ्लाइट बुक करा सकते हैं और उसके बाद बस या टैक्सी के माध्यम से कटरा तक पहुंच जाइए। तो इस तरह दोस्तों आप माता रानी के दरबार कटरा तक पहुंच गए हैं।
और यहाँ से आपको माता रानी के मंदिर के बहुत खूबसूरत दर्शन होने लगते हैं। तो अब दोस्तों कटरा पहुँचने के बाद बारी आती है कि आप यहाँ पर होटल या कमरा कहाँ पर लेना चाहिए। तो यहाँ पर आप होटल पुराना बस स्टैंड के पास या फिर मेन मार्केट कटरा के पास या फिर हेलीपैड रोड के पास रूम ले सकते हैं। और अगर आपको बजट में होटल चाहिए तो आप पुराने बस स्टैंड के पास गली में होटल ले सकते हैं, जहाँ पर रूम के प्राइस छः सौ रुपये से शुरू हो जाते हैं। और वहीं अगर आप बहुत लग्जरी और अच्छा होटल लेना चाहते हैं तो उसके रेट दो हज़ार रुपये से शुरू हो जाते हैं और पाँच हज़ार, दस हज़ार तक मिल जाते हैं। और आप चाहें तो श्राइन बोर्ड के निहारिका कॉम्प्लेक्स में भी रूम ले सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे और वीआईपी बेड मिल जाते हैं। यहाँ के रूम की प्राइस की स्टार्टिंग डबल बेड के बाईस सौ रुपये और फोर बेडेड रूम के प्राइस अट्ठाईस सौ रुपये रहते हैं। और इसी कॉम्प्लेक्स में आपको डोरमेट्री के रूम की फैसिलिटी भी मिल जाती है, जिसका चार्ज डेढ़ सौ रुपये पर पर्सन रहता है और इसमें आपको लोकर फैसिलिटी भी मिल जाती है। तो अब दोस्तों आपने यहाँ पर एक अच्छा सा रूम ले लिया है। इसके बाद जानते हैं माता रानी के दर्शन के बारे में। दोस्तों माता रानी के दर्शन करने से पहले आपको R F I D card बनवाना रहता है। इसको बनवाने के बाद ही आप माता रानी की यात्रा कर पाएंगे। R F I D card आपका यात्रा का पास होता है, जो बाणगंगा चेक पोस्ट और तारा चेक पोस्ट पर चेक किया जाता है। यहाँ R F I D card आप जम्मू रेलवे स्टेशन से भी बनवा सकते हैं अगर आप रेल के माध्यम से आए हैं तो, या अगर आप एयरपोर्ट से आ रहे हैं या फ्लाइट के माध्यम से एयरपोर्ट आ रहे हैं तो आप वहाँ पर भी R F I D card बनवा सकते हैं। रेलवे स्टेशन के बाहर ही वैष्णवी भवन बना हुआ है, यहाँ से भी अपना R F I D card बनवा सकते हैं। लेकिन इसमें एक कंडीशन होती है कि जब आप यह कार्ड बनवाएं तो उसके छः घंटे के भीतर ही आपको अपनी यात्रा शुरू करनी होती है। इसीलिए आप चाहें तो इसको कटरा मेन चौराहे के पास से या फिर ताराकोट मार्ग पर भी इसको बनवा सकते हैं। इस कार्ड को बनवाने के लिए आपके पास आधार कार्ड या कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ होना ज़रूरी है और यह फ्री में बनता है। इसको बनाने का टाइम पाँच बजे से लेकर रात के दस बजे तक रहता है। तो अब दोस्तों बात करते हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपको R F I D card बनवाने के बाद यात्रा कहाँ से शुरू करनी चाहिए या फिर किस मार्ग से करनी चाहिए, जिससे कि आपकी यात्रा में कोई परेशानी ना हो। दोस्तों यहाँ पर यात्रा करने के लिए दो मार्ग बने हुए हैं। पहला है बाणगंगा मार्ग और दूसरा है ताराकोट मार्ग। अगर आप पैदल और आरामदायक यात्रा करना चाहते हैं तो ताराकोट मार्ग से अपनी यात्रा को शुरू करें, क्योंकि यहाँ पर घोड़ा खच्चर नहीं चलते हैं, इसलिए पैदल यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए यह मार्ग सबसे अच्छा ऑप्शन रहता है।
ताराकोट मार्ग तक पहुंचने के लिए कटरा मेन चौराहे से ऑटो चलते हैं जो कि बुक होते हैं। इसमें दो सौ दस रुपये चार पर्सन का फिक्स किराया लिया जाता है और आपको ताराकोट मार्ग पर छोड़ दिया जाता है।
और ताराकोट मार्ग से अर्धकुमारी मंदिर की दूरी सात किलोमीटर की होती है। और फिर अर्धकुमारी मंदिर से हेमकुटी मार्ग होते हुए पाँच किलोमीटर की और यात्रा करके आप माता रानी के भवन तक पहुँच जाएंगे। इस मार्ग पर आपको टोटल 12 किलोमीटर की यात्रा करनी होती है और यह मार्ग यात्रा के लिए काफ़ी आरामदायक है, क्योंकि इस मार्ग की चढ़ाई नॉर्मल रहती है और इसी मार्ग के दौरान आपको काफ़ी ज़्यादा खाने पीने के ऑप्शन, वीआईपी रेस्टोरेंट भी बने हुए साथ में मिल जाते हैं। थोड़ी थोड़ी दूरी पर आपको साफ़ सुथरे टॉयलेट की सुविधा भी मिल जाती है, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। और जब आप तीन किलोमीटर की यात्रा कर चुके होंगे तब आप माता रानी के चल रहे लंगर के पास पहुंच जाएंगे और यहीं पर काफ़ी प्यारा सा पार्क बना हुआ है, जहां पर आप रुक कर रिलैक्स कर सकते हैं और साथ ही अपना फ़ोटोशूट भी करा सकते हैं, क्योंकि यह पार्क रियल में बेहद खूबसूरत है। और लंगर में आप दाल चावल का प्रसाद भी जरूर से ग्रहण करें। अब यहाँ से चार किलोमीटर की यात्रा करने के बाद आप पहुँच जाएंगे अर्धकुमारी हेमकुटी मार्ग पर। अगर आप अर्धकुमारी जी के दर्शन करना चाहते हैं तो आप ऊपर वाले रास्ते से होते हुए अर्धकुमारी मंदिर तक पहुंच जाएंगे, लेकिन अर्धकुमारी मंदिर के दर्शन के लिए हमेशा वेटिंग रहती है। 10 से 15 घंटे का वेटिंग टाइम लेकर आपको चलना पड़ता है। तो आप पहले वेटिंग टाइम लेकर माता वैष्णो देवी के दर्शन कर लीजिए, उसके बाद वापस आते हुए वापसी में अर्धकुमारी जी के दर्शन कर सकते हैं। और अब दोस्तों अर्धकुमारी मंदिर से वेटिंग टाइम लेने के बाद हेमकुंड मार्ग पर वापस आ जाइए। और अब यहाँ से भवन का रास्ता और भी ज़्यादा सरल हो जाता है। बहुत ही कम चढ़ाई कर आप भवन के पास तक पहुँच जाएंगे। हेमकुटी मार्ग पर आपको खाने पीने के लिए श्राइन बोर्ड के भोजनालय मिल जाएंगे, जहाँ पर बहुत ही कम रेट पर और बहुत ही अच्छा खाना आपको मिल जाएगा। साथ ही में फास्ट फूड भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। और साथ ही जब आप भवन से एक किलोमीटर दूर होते हैं तभी से आपको माता रानी के भवन के दर्शन होने लगते हैं, जिसे देखकर आपकी सारी थकान, सारी थकावट दूर हो जाती है। और इस यात्रा को पूरी करने में आपको छः से सात घंटे लग जाते हैं। और अगर आप बहुत ही रुकते हुए या आराम करते हुए इस यात्रा को करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सात से आठ घंटे आपको लग जाएंगे। अगर आप यह यात्रा घोड़ा खच्चर या पिट्ठू के द्वारा करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बाणगंगा वाला मार्ग से आना होता है। बाणगंगा मार्ग चेक पोस्ट पर पार करते ही आपको बहुत सारे घोड़े, पालकी, पिट्ठू वाले मिल जाते हैं। तो अगर आप यह यात्रा घोड़े से करना चाहते हैं तो उसका चार्ज रहेगा बाणगंगा से लेकर अर्धकुमारी तक के छः सौ पचास रुपये। और अगर आप बाणगंगा से भवन तक का पूरा यात्रा घोड़े से करते हैं तो उसका चार्ज रहता है बारह सौ पचास रुपये। और यहाँ पर प्रीपेड काउंटर बने हुए हैं जहाँ से आप रसीद कटा सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए पिट्ठू करना चाहते हैं तो बाणगंगा से अर्धकुमारी तक ढाई सौ रुपये और अगर पूरा भवन तक करते हैं बाणगंगा से लेकर भवन तक तो उसका चार्ज रहता है साढ़े तीन सौ रुपये। और वहीं अगर आप पालकी से जाना चाहते हैं तो उसका आना और जाना यानी कि राउंड ट्रिप चार हज़ार रुपये है। और अगर आपका वजन सौ किलो से ज़्यादा है तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज देना होता है। और यहाँ पर दोस्तों आप चाहे तो अपनी पैदल यात्रा बाणगंगा मार्ग से भी शुरू कर सकते हैं। बाणगंगा सबसे पुराना रास्ता है और माँ वैष्णो देवी यात्रा का इस रास्ते में आपको सबसे ज़्यादा चीज़ें एक्सप्लोर करने के लिए मिलती हैं। अगर आप यह यात्रा बाणगंगा मार्ग से करना चाहते हैं तो बाणगंगा मार्ग मेन कटरा चौराहे से डेढ़ किलोमीटर दूर है, जिसको आप बाय ऑटो एक सौ साठ रुपये देकर कवर कर सकते हैं। और चाहे तो आप पैदल चलकर भी बाणगंगा चेक पोस्ट तक अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं। और यहाँ से अर्धकुमारी मंदिर की दूरी साढ़े पाँच किलोमीटर की होती है। जब आप अर्धकुमारी मंदिर के पास पहुँचेंगे तो आपको वहाँ पर सीढ़ियों वाला मार्ग मिलेगा, तो आप वह सीढ़ियों वाला मार्ग न लेकर हेमकुटी मार्ग का प्रयोग करें, क्योंकि अगर आप सीढ़ियों वाला मार्ग लेते हैं तो उससे आपको ज़्यादा थकान और ज़्यादा चढ़ाई करनी पड़ सकती है। हेमकुटी मार्ग पर घोड़े खच्चर भी नहीं चलते हैं और वहीं बैटरी कार चलती है। अगर आप बैटरी कार लेना चाहते हैं तो उससे भी आप अपनी यात्रा कर सकते हैं। अर्धकुमारी मोड़ से भवन तक आप बैटरी कार का चार्ज होता है तीन सौ चौवन रुपये और भवन टू अर्धकुमारी तक वापस आने का दो सौ छत्तीस रुपये होता है। लेकिन इसके लिए आपको दो महीने पहले से बुकिंग लेनी होती है, जो कि आप श्राइन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट से करा सकते हैं। और जब आप दोस्तों भवन तक पहुंच चुके होंगे, इसके बाद आप माता रानी के दर्शन कैसे करें, इसका सही तरीका क्या है, ये सब जान लेते हैं।
जब आप माता रानी के दरबार के पास पहुंच जाते हैं तो वहां पर आपको दुर्गा भवन के पास ही टॉयलेट और बाथरूम की फैसिलिटी मिल जाती है। यहाँ पर आप आराम से फ्रेश होकर स्नान करके, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है, फिर आप अपना सारा सामान लॉकर में जमा कर सकते हैं। मंदिर के अंदर किसी भी प्रकार का सामान जैसे कि बेल्ट, चाबी, मोबाइल, चमड़े का किसी भी प्रकार का सामान या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह आप कुछ भी साथ में नहीं ले जा सकते। आपको सिर्फ purse, R F I D card या कोई अन्य कार्ड साथ में ले जा सकते हैं। इसके बाद माता पार्वती भवन के सामने से प्रसाद लेकर आप माता रानी के भवन में एंट्री कर सकते हैं। स्काई वॉक से होते हुए आप बीच रास्ते में माता रानी की प्राचीन गुफा के दर्शन करेंगे। यहाँ पर आपको माँ वैष्णो देवी, माँ काली, माँ लक्ष्मी और माँ सरस्वती के रूप में विराजमान हैं। यहाँ पर आप माता रानी के पिंडी रूप में दर्शन कर अपनी मनोकामना की पूर्ति की कामना करें और माँ वैष्णो देवी आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेगी और माता रानी का यह दरबार स्वर्ग जैसा सुंदर आपको लगने वाला है। अब बात करते हैं दोस्तों कि आप माता रानी के दर्शन के बाद भैरव बाबा के दर्शन कैसे करें। माता वैष्णो देवी से भैरव बाबा की दूरी साढ़े तीन किलोमीटर की है। यहाँ पर आप पैदल या फिर घोड़े से या फिर रोपवे से भी जा सकते हैं। यहाँ पर घोड़े का चार्ज 300 से 400 रुपये रहता है और रोपवे का चार्ज 100 रुपये पर पर्सन होता है।
और वहीं अगर आप ये यात्रा पैदल करना चाहते हैं तो उसमें 20 से 25 मिनट तक लग सकते हैं और भैरव बाबा के दर्शन करने में आपको 10 से 15 मिनट तक लग सकते हैं।
और भैरव बाबा की घाटी से माँ वैष्णो देवी के मंदिर के नज़ारे ना दोस्तों सच में मन मोहने वाले होते हैं। भैरव बाबा की घाटी से माँ वैष्णो देवी के ये चारों तरफ के नज़ारे आपका दिल खुश कर देंगे। दोस्तों अब बात करते हैं कि माँ वैष्णो देवी मंदिर के लिए कौन सा टाइम बेस्ट रहता है। तो आप यहाँ अक्टूबर टू जून के मंथ में कभी भी आ सकते हैं और जुलाई और अगस्त सितंबर में यहाँ पर काफ़ी बारिश होती है, इसलिए आप इस समय को अवॉइड कर सकते हैं। और माँ वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए आपको थ्री डेज़ और टू नाइट्स का समय लग सकता है और इसमें चाहे तो आप दिन और ऐड कर सकते हैं अपने घूमने के प्लान के अनुसार। इसके बाद जानते हैं कि आपका कितना खर्च होने वाला है माँ वैष्णो देवी की यात्रा में। देखिए दोस्तों, अगर आप अपनी यात्रा बजट में करना चाहते हैं तो आप एक नॉर्मल से होटल में रुक जाइए और उसके बाद अपनी यात्रा पैदल करिए और कटरा तक आप बस या ट्रेन में आ सकते हैं। तो इस तरह आपकी यह यात्रा 3500 से 4000 के बीच में हो जाएगी पर पर्सन। तो यही था दोस्तों एक वैष्णो देवी यात्रा प्लान का वीडियो। आशा करती हूँ आपने ये वीडियो पूरा देखा होगा और इस वीडियो को अपना प्यार भी ज़रूर दिया होगा। तो दोस्तों अभी के लिए करती हूँ जय माता दी, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय वैष्णो माता की।